हेलो स्टूडेंट्स, मैं आंचल जैन, आपकी कंप्यूटर टीचर। आज मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ कंप्यूटर बुक थर्ड का chapter fifth working on Word 2016। इस चैप्टर के अंदर हम जानेंगे किस तरीके से हम अपने डॉक्यूमेंट्स के अंदर जो डेटा टाइप करते हैं उसको सिलेक्ट करते हैं, उसको फॉर्मेट करते हैं और उसको एडिट करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं chapter five, chapter five working on Word 2016। आइए सबसे पहले हम इसके ओवरव्यू स्टेशन को देखते हैं, जिसके अंदर इस चैप्टर्स के मेन कंटेंट्स हैं जिनके बारे में हम इस चैप्टर के अंदर पढ़ेंगे। Selecting of the text, editing of the text, formatting of the text, applying borders, applying shading to the selected text, adding bullets and numbering. आइए सबसे पहले हम इसकी वार्म अप स्टेशन एक्सरसाइज करेंगे। इसके अंदर देखेंगे हम write the text in the space provided using the given colour and style, one has been done for you. आप यहाँ पे देखेंगे आपको यहाँ पे क्या करें, कुछ टेक्स्ट गिवन है, इनको जो कर, आपको कलर दिया उस कलर से आपको कर्सिव राइटिंग के अंदर उस लेटर्स को यहाँ पर टाइप करना है। एक आपके लिए यहाँ पर करा गया है, जैसे वनीला था उसको यहाँ पे इस तरह से लिखा है। आप स्ट्रॉबेरी को यहाँ पे क्या लिखेंगे, ब्लू क्रेयॉन से कर्सिव राइटिंग के अंदर आप लिखेंगे इसको, यहाँ पे लिखेंगे बटर स्कॉच को, यहाँ पे लिखेंगे आप पिंक क्रेयॉन से स्मॉल लेटर के अंदर। ऊपर लिखा आपने कैपिटल से, नीचे लिखेंगे आप स्मॉल लेटर से। आइए, are you aware that in addition to changing the text like above, you can also change the font, border, color, style and writing in the software Word? देखिए जैसे अभी हमने करा, यहाँ पे हमने लिखा पेंसिल से हमने इसको कर लिया, क्रेयॉन से कर लिया, हमें कैपिटल लेना था, हमें स्मॉल लेना था, हमें स्टाइलिश लेना था, हमें कर्सिव, ये हमने सब करा। सेम इसी क्या हम ये काम क्या कर सकते हैं वर्ड 2016 के अंदर कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। चलिए देखते हैं किस तरीके से हम इसे वर्ड 2016 के अंदर करेंगे। The previous chapter of Word 2016 covered its essential feature. In this chapter, we will learn more about the formatting and editing features of Word 2016. Using these functions, you can create reports, poems, stories, letters and other documents to make them more appeal. देखिए हमने प्रीवियस चैप्टर में भी हम पढ़कर आए हैं किस तरीके से हम डॉक्यूमेंट को क्या करते हैं, खोलते हैं, उसके एसेंशियल फीचर्स के बारे में पढ़कर आए हैं। इस चैप्टर के अंदर हम जानेंगे इसके मोर फीचर्स, फॉर्मेटिंग और किस तरीके से हम इसके अंदर एडिटिंग कर सकते हैं और इनके बारे में हम क्या करेंगे, किस तरीके से इन फीचर्स को यूज करके हम क्या कर सकते हैं, रिपोर्ट बना सकते हैं, स्टोरीज बना सकते हैं, लेटर्स कर सकते हैं और बहुत सारे काम हम अपने डॉक्यूमेंट के अंदर कर सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं, आगे देखते हैं हम सिलेक्टिंग the text. अब इन चीज़ों को करने के लिए हमें सबसे पहले क्या करना चाहिए, टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे। जब भी ये क्या करेंगे, हम जितने भी फॉर्मेटिंग एडिटिंग के जो ऑप्शन वो फीचर्स हैं हम तभी अप्लाई कर पाएँगे जब हमारा टेक्स्ट सिलेक्ट होगा।
The majority of text related task in Word are done in two steps. जो ज़्यादातर जो टेक्स्ट से रिलेटेड टास्क है वो दो स्टेप्स हमारे होते हैं, उनके बारे में हम देखते हैं क्या हम ज़्यादातर किस तरीके से हम करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे step one, selecting the text. सबसे पहला हमारा होता है कि हमने जो भी टेक्स्ट लेना उस पर हमें जो भी फॉर्मेटिंग अप्लाई करनी है, लेकिन उससे पहले हमें क्या होना चाहिए, वो टेक्स्ट हमारा क्या होना चाहिए, सिलेक्ट होना चाहिए, selecting the text. Next step two applying the necessary changes. अब हमें क्या करना है, उस टेक्स्ट को जो हमने अप्लाई कर सेलेक्ट कर लिया उसके ऊपर अब हमें जो भी चेंजेस करने हैं वो हम कर सकते हैं। उसके अंदर चेंज करना है चेंज कर सकते हैं, उसके अंदर हमें फॉर्मेटिंग करनी है, उसको स्टाइल देना वो हम दे सकते हैं। आगे आपको दो स्टेप्स के अंदर पूरा का पूरा सारा काम हमारा परफॉर्म हो जाता है। आइए, there are two options for selecting text in Word 2016। You can select all of the text in a document or just a selection of it using the keyboard or a mouse. You can also select text or items that are in different places in the document. आपको क्या करना है, कोई भी डॉक्यूमेंट के अंदर हमें टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है, हम उसको कीबोर्ड से और माउस से दोनों से तरीके से उसे सिलेक्ट कर सकते हैं। इवन हमारे डॉक्यूमेंट के अंदर वो कहीं इधर दूसरी जगह भी प्लेस है तो भी हम वहां पे जाकर उसको क्या कर सकते हैं, सिलेक्ट कर सकते हैं। Let us learn some techniques for selecting the text. अब कुछ टेक्निक्स होती हैं किस तरीके से हम अपने टेक्स्ट को सिलेक्ट करते हैं, उनके बारे में देखते हैं। सिलेक्टिंग एंटायर टेक्स्ट, सबसे पहले क्या करते हैं, एंटायर टेक्स्ट मतलब जितना भी डॉक्यूमेंट के अंदर आपका डेटा टाइप्ड है उसको हम पूरे एंटायर टेक्स्ट को एक साथ सिलेक्ट करना चाहते हैं तो उसको हम किस तरीके से कर सकते हैं, उसके स्टेप्स देखते हैं। To select all the text in a document follow the given steps. First step, click anywhere in the document. आप अपने डॉक्यूमेंट के अंदर कहीं भी क्लिक करिए। Step two, press control plus A on the keyboard, it will select entire text in the document. आप क्या करेंगे, जैसे आपने प्रेस करा कंट्रोल प्लस ए, तो आप क्या क्या देखेंगे कि आपका पूरा का पूरा जितना भी डॉक्यूमेंट के अंदर टेक्स्ट है वो सारा का सारा एक बार में सिलेक्ट हो जाएगा। देखिए जस्ट लाइक। अब आता है सिलेक्टिंग अ स्पेसिफिक टेक्स्ट। अब हमें क्या करना है, पर्टिकुलर एक स्पेसिफिक टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है। उसके लिए हम क्या करेंगे, you can also choice to select a specific word, line और paragraph. To select the specific text in the Word follow the given steps. अब हमें स्पेसिफिक वर्ड को सिलेक्ट करना है तो हम उसके लिए कुछ स्टेप्स हैं जिनको फॉलो करके हम ये काम कर सकते हैं। Step one, place your cursor in front of the first letter of the word, sentences और paragraph you want to select. आप क्या करिए, अपने कर्सर को उस लेटर पे ले जाइए जिस वर्ड को आपको सिलेक्ट करना है या जिस पैरा को आपको सिलेक्ट करना है उसके स्टार्टिंग पे आप ले जाइए। Step two, while dragging the pointer press the shift key to select the text you want. आप क्या करिए, आप अपने माउस से क्या करिए, ड्रैग करते रहिए और साथ में आप क्या दबाएंगे, शिफ्ट की दबाएंगे और माउस से आप ड्रैग कर देंगे, डेटा आपका जो स्पेसिफिक टेक्स्ट है वो आपका क्या हो जाएगा, सिलेक्ट हो जाएगा। जैसे आप यहाँ पे up to the up the water spout down came the rain, ये हमने सिलेक्ट किया, यहाँ पे क्लिक करा, यहाँ से हमने इसे ड्रैग करते गए, ये हमारा पूरा सिलेक्ट हो जाएगा। होपफुल यहाँ तक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। आगे हम देखते हैं Editing of the text, text के अंदर एडिटिंग करना, एडिटिंग मतलब टेक्स्ट के अंदर चेंजेस करना। You can add, remove, move और copy text that has already been entered into your document to another page और लोकेशन। आप क्या कर सकते हैं, आपको जो डॉक्यूमेंट है उसके अंदर आप क्या करना चाहते हैं, उसके अंदर कुछ चेंजेस करना चाहते हैं, आप उसको हटाना चाहते हैं, आप उसको चेंज करना चाहते हैं, आप उसको एक जगह से दूसरी जगह कॉपी करना चाहते हैं, एक जगह से दूसरी जगह ले जाना चाहते हैं, ये सारा काम कर सकते हैं आप एम एस वर्ड के अंदर। इसे इन सब चीज़ों को हम क्या कहते हैं, एडिटिंग करना टेक्स्ट के अंदर। आइए देखते हैं इंसर्टिंग द टेक्स्ट, टेक्स्ट को इंसर्ट करना, किस तरीके से टेक्स्ट को इंसर्ट करते हैं। To add the text to a document follow the given steps. यहाँ पे टेक्स्ट को क्या करना है, एंटर करने के लिए कुछ स्टेप्स गिवन है, उनको हमें क्या करने होगा, फॉलो करना होगा। देखिए वो steps. Step one, place your cursor where you want to add text in the document. आप क्या करेंगे, उस जगह पे अपने कर्सर को लाएँगे जहाँ पे आपको अपना क्या करना है, टेक्स्ट को एंटर करना है। Step two, type your text. अब आप क्या करेंगे, अपना टेक्स्ट टाइप करना शुरू कर देंगे। जैसे हमने यहाँ पे कर्सर लाया, यहाँ पे कर्सर आ गया, यहाँ से हम कुछ भी टाइप करेंगे वो हमारा टाइप होना शुरू हो जाएगा। सबसे पहले हमें उस कर्सर को उस जगह पे प्लेस करना होता है। आइए अब देखते हैं copying and pasting the text. Text को कॉपी और पेस्ट करना। Copying the text means that the selected text is copied and remains in its original position as well as the location where it is paste, pasted. The steps for copying text from the document are as follow. Copying का मतलब क्या होता है? कॉपिंग का मतलब ये होता है कि हमने क्या करा, जो डेटा हम ले रहे हैं वो डेटा उस जगह भी रहे, हम उसे सिलेक्ट करके कॉपी करके दूसरी जगह भी उसकी कॉपी ले जा सकते हैं। इसे कहते हैं कॉपिंग, कि डेटा भी रहे और उसके डेटा की हमने क्या कर लिया, कॉपी दूसरी जगह ले जाकर हम उसको क्या कर देते हैं, पेस्ट कर देते हैं। आइए देखते हैं इसके steps. Step one, select the text that you want to copy in the document. Firstly हमें क्या करना पड़ेगा, डेटा को क्या करना होगा, सिलेक्ट करना होगा जिसे हमें क्या करना है, कॉपी करना है, जस्ट लाइक। अब हमने स्टेप टू देखा, click on the home tab. अब हम किस पे जाएँगे, होम टैब पे जाएँगे, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। Step three, select the clipboard group and click on the copy option. अब हम क्या करेंगे, ये हमारा क्लिपबोर्ड ग्रुप हम देख सकते हैं, लिखा है क्लिपबोर्ड, यहाँ पर हम किस पे क्लिक करेंगे, कॉपी ऑप्शन के ऊपर। अब आएँगे हम step four, go to the required area where you want to paste the text. अब हम क्या करेंगे, उस जगह पे जाएँगे जहाँ पर हमें अपने डेटा को क्या करना है, पेस्ट करना है। Step five, choose the paste option from the clipboard group. अब हम क्या करेंगे, क्लिपबोर्ड ग्रुप पे जाएँगे। अब हमने जब कॉपी कर लिया, उस कॉपी डेटा को हमें क्या करना है, पेस्ट करना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे ये हमने कॉपी किया था डेटा, ये रहा, दिस इज अ डेटा जो हमने कॉपी किया था। हमने कॉपी करने के बाद हम क्लिपबोर्ड ग्रुप पे अगेन जाएँगे और किस पे क्लिक करेंगे, पेस्ट पर। जब इस, हम इस पर पेस्ट पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे जहाँ पर भी आपका कर्सर होगा वो डेटा वहाँ पर आपका पेस्ट हो जाएगा। चलिए अब आगे देखते हैं हम मूविंग।
And pasting the text. अब टेक्स्ट को किस तरीके से मूव करना और पेस्ट करना। मूविंग मीन्स एक लोकेशन से दूसरी जगह पर ले जाना, दूसरी लोकेशन पर ले जाना इज कॉल्ड अ मूविंग। इसीलिए आपको समझ में आ गया होगा, टेक्स्ट को एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाना क्या कहलाता है, मूविंग कहलाता है। When the text is cut, it shifts from its original position and appears where it is placed. देखिए, जब हम क्या करते हैं, कट ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो जो डेटा हमने सेलेक्ट किया, हमने उसे कट किया तो डेटा उस जगह से हट जाता है, रिमूव हो जाता है, खत्म हो जाता है वहां से। To remove text from a document follow the given steps. Cut करने के लिए जो स्टेप्स होते हैं वो किस तरीके से, उनके बारे में हम देखते हैं। Step one, select the text that you wish to move. आप सबसे पहले क्या करेंगे, उस टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे जिसे आप क्या करना चाहते हैं, मूव करना चाहते हैं, कट करना चाहते हैं। फिर हम स्टेप टू में करेंगे click on the home tab. अब हम किस पे क्लिक करेंगे, होम टैब पे क्लिक करेंगे। ये रही हमारी होम टैब, इस पे हमने क्लिक करा, ये होम टैब पे क्लिक करा। Now step three, choose the cut option from the clipboard group. अब हम क्या करेंगे, क्लिपबोर्ड ग्रुप पे हम किस पे क्लिक करेंगे, कट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। देखिए दिख रहा है ना, कट ऑप्शन दिख रहा है, इस पे हम क्लिक करेंगे। Step four, go to the required place where you want to paste the text. अब हम क्या करेंगे, जहां पर हमें इस टेक्स्ट को पेस्ट करना है, कट करके वहां से हटा के दूसरी जगह रखना है, वहां पे अपने कर्सर को ले जाएंगे। Step five, under the clipboard group select the paste option. और हम क्लिपबोर्ड ग्रुप में क्या इस पे क्लिक करेंगे, अब पेस्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, वो डेटा हमारा क्या हो जाएगा, पेस्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ से डेटा हटा हमारा, कट हो गया, ये हमने कट पे क्लिक करा। जब कट होने के बाद हमने यहाँ पर क्लिक कर्सर लिया, यहाँ पे हमने उसे पेस्ट करा तो वो ऊपर से हटकर नीचे आ गया। होपफुली यहाँ तक आपको समझ में आ गया हो what is the copying और किस तरीके से हम मूविंग करते हैं टेक्स्ट की। अब देखते हैं हम इरेजिंग द टेक्स्ट. अब हम टेक्स्ट को किस तरीके से इरेज करते हैं, हटाते हैं। Before using the delete key on your keyboard, you must first select the desired text line or word. You can also delete text by pressing the backspace key. देखिए अभी क्या करते हैं, हम क्या करते हैं, कीबोर्ड पे जाते हैं, कीबोर्ड पे क्या करते थे हम, डिलीट की प्रेस कर देते थे। तो हम पहले क्या होता है, डिलीट की प्रेस करने से पहले हमें क्या करना, जिस भी टेक्स्ट को हमें डिलीट करना है वो हमारा सिलेक्ट होना चाहिए, चाहे वो लाइन हो टेक्स्ट हो, हम उस पर पहले उसे सिलेक्ट करेंगे, वर्ड हो, और उसके बाद हम क्या करेंगे, डिलीट की प्रेस कर देंगे, वो डेटा हमारा डिलीट हो जाएगा। हम क्या कर सकते हैं, हम बैक स्पेस की यूज कर कर भी डेटा को अपने डिलीट कर सकते हैं। Next, undo and redo. You can undo a command to make it cancel. Redo can be used to undo a command. देखिए अनडू कमांड जो होता है, जो भी हम काम करें उसको कैंसिल करने के काम आता है। रीडू जस्ट उसका क्या होता है, अपोजिट होता है, उल्टा होता है। जो हम अनडू से करते हैं, रीडू क्या कर देता है, वापस हमें उसी कंडीशन पर ले आता है। To undo your action, click the undo button on the quick access toolbar. To redo, press the redo button on the quick access toolbar. Quick access tool पर वहाँ बार बार हमारे दो बटन होते हैं, अंडू और रीडू। हम अंडू करने के लिए अंडू बटन पे दबाते हैं, रीडू करने के लिए रीडू बटन पे क्लिक करते हैं। आइए देखते हैं फॉर्मेटिंग ऑफ द टेक्स्ट.
टेक्स्ट को किस तरीके से फॉर्मेट करते हैं, फॉर्मेटिंग कर सकते हैं टेक्स्ट को। Text formatting involve changing how it appears and is organised. The following steps will help you format your text. Format का मीन्स क्या होता है, किस तरीके से जो हमारा टेक्स्ट है वो हमारे डॉक्यूमेंट में अपीयर होगा, दिखने में वो किस तरीके से लगेगा, इस ये क्या कहलाती है हमारे, किस तरीके से हम उसको रिप्रेजेंट करेंगे, किस तरह से उसका लुक आएगा, ये सब किसके अंदर आता है, टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग के अंदर। इसको फॉर्मेट करने के लिए कुछ स्टेप्स हैं जिनके बारे में हम देखते हैं। देखिए, step one, choose the text that needs formatting. सबसे पहले हमें क्या होगा, उस टेक्स्ट को चूज करना है जिसके जिसके ऊपर हमें क्या करना है, फॉर्मेटिंग अप्लाई करनी है। Step two, apply the desired effect. अब हम क्या करेंगे, अपने डिजायर्ड इफेक्ट जो भी हमें करना है उसको क्या करेंगे, चूज करेंगे। Choose the bold, italic and underline option from the font group. अब हम यहाँ पे देखेंगे ये फॉन्ट ग्रुप है, this is a font group. यहाँ पे हमारे पास तीन ऑप्शन है, बोल्ड, इटैलिक एंड अंडरलाइन। इनके बारे में देखते हैं क्या काम करते हैं। If the bold option is chosen the writing appears large and dark. अगर हमने बी पे क्लिक करा तो क्या होगा, जिस पे भी हमने बी पे क्लिक करा तो जो भी हमारा सिलेक्टेड टेक्स्ट होगा वो क्या हो जाएगा, बोल्ड हो जाएगा, डार्क हो जाएगा और लार्ज मतलब बोल्ड डार्क होकर बड़ा हो जाएगा। Selecting italic option makes the text tilted towards the right. जो हम अगर इटैलिक पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे जो भी सिलेक्टेड टेक्स्ट होगा थोड़ा सा राइट साइड में क्या हो जाएगा, मूव हो जाएगा, इस तरीके से इटैलिक फॉर्म में आ जाएगा। The text is made more visible by a line being drawn underneath it. अगर हमें क्या करना है, ड्रॉ जो टेक्स्ट है उसको विजिबल दिखाना है क्या, तो हम क्या करें, अंडरलाइन ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो वो अंडरलाइन पे हम क्लिक करेंगे तो टेक्स्ट के नीचे हमारी क्या आ जाएगी, सिलेक्टेड टेक्स्ट के नीचे अंडरलाइन डिस्प्ले हो जाएगी। To use the option follow the given steps. In option को फॉलो करने के लिए हम कुछ स्टेप्स को एक बार और देख लेते हैं किस तरीके से, अभी तो हमने इन के बारे में जाना ही क्या होता है, हम इनको किस तरीके से अप्लाई करते हैं उसके बारे में जानेंगे। Step one, select the text to which the effect should be applied before anything else. सबसे पहले कुछ भी काम करने से पहले हमें क्या करना होगा, उस टेक्स्ट को सिलेक्ट करना होगा जिसके ऊपर हमें ये चीजें अप्लाई करनी है। अब step two, choose the home tab. अब हम किस पे क्लिक करेंगे, होम टैब पे क्लिक करेंगे। Step three, choose the bold, italic और underline button from the font group. अब हम फॉन्ट ग्रुप से तीन बटन से बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन जिसे करना है चूज, उसे हम चूज कर लेंगे। देखिए I love India, I love India, I love India. हमने बी पे करा तो ये इस तरीके से डिस्प्ले होगा। अगर हमने आई पे इटैलिक पे क्लिक करा ये इस तरीके से क्या होगा, डिस्प्ले होगा। हमने यू पे क्लिक करा ये इस तरीके से हमारा डिस्प्ले होगा। आइए देखते हैं इसका practice station. Pick out the bold, italicized and underlined text in the given image, then mark each with a different color of crayons. आप क्या करेंगे, आप अपने लैब के अंदर जाके इसकी क्या करेंगे, इस एक्सरसाइज की प्रैक्टिस करेंगे। बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन करके देखेंगे, अपने टेक्स्ट को लेंगे, उसको किस तरीके से बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन हम की प्रैक्टिस करेंगे। आइए देखते हैं चेंजिंग the font style. अब हम देखेंगे किस तरीके से हम अपने टेक्स्ट का जो होता है वो फॉन्ट स्टाइल चेंज कर सकते हैं।
A font is a group of identically size, shaped and style typing character, letters and symbols. देखिए जो फॉन्ट होता है वो एक क्या होता है, कलेक्शन होता है कि ग्रुप कि, कि किस तरीके से जो हमारा टेक्स्ट है वो उसका क्या होगा, किस तरीके से वो प्रेजेंट होगा, किस तरह से उसकी शेप होगी, साइज होगा और स्टाइल होगा कैरेक्टर्स का। ये सब क्या होता है, एक फॉन्ट एक, एक के अंदर आता है ये सब चीज़ें। एक तरह से फॉन्ट क्या होता है, हमारा ग्रुप होता है जिसके अंदर ये सब चीज़ें हमारा होता है। हमने फॉन्ट चूज किया वो उसी तरह से हमारे पूरे डेटा को क्या कर देगा, चेंज कर देगा उसी फॉन्ट के अंदर। Word uses the standard type face Calibri body with a font size of 11 by default. जो बाय डिफॉल्ट हमारा जो एम एस वर्ड के अंदर फॉन्ट होता है वो होता है हमारा कैलिब्री बॉडी और इसका साइज होता है 11। बाय डिफॉल्ट यही हमारा काम करता है अगर हम चेंज ना करें। चलिए एक बार इसका फैक्ट स्टेशन देख लेते हैं। Use the given shortcut for using and removing the following effects. इन को इफेक्ट्स को लगाने के लिए भी और हटाने के लिए भी इन कीज का यूज करते हैं। Control B for bold, bold करने के लिए हम कंट्रोल बी प्रेस करते हैं। Control plus I for italic, italic करने के लिए हम कंट्रोल प्लस आई प्रेस करते हैं। Control plus U for underline, और अंडरलाइन करने के लिए हम क्या यूज करते हैं, कंट्रोल प्लस you. अब देखिए, to change the font type follow the given steps. अभी हमने पढ़ा फॉन्ट क्या होता है, फॉन्ट is a group. किसका ग्रुप होता है, फॉन्ट स्टाइल का, उसका क्या होता है, इसका स्पेसिफिक साइज का, उसके अंदर किस तरीके से उसको फॉर्म में लिया गया है, सब किसका कलेक्शन होता है, फॉन्ट का एक ही अपना क्या होता है, ग्रुप होता है। चलिए अब हम इसको देखते हैं, इसके इस फॉन्ट को हम कैसे अप्लाई कर सकते हैं डिफरेंट फॉन्ट्स, फॉन्ट्स को अपने टेक्स्ट के ऊपर, उसके बारे में देखते हैं। Step one, select the desired text. सबसे पहले हम क्या करेंगे, जिस भी टेक्स्ट को हमें के ऊपर हमें फॉन्ट अप्लाई करना है उसके क्या करेंगे, हम सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्शन तो ये के लिए आप एडिटिंग और फॉर्मेटिंग के लिए हर किसी को सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सिलेक्ट करना होगा। Step two, choose the home tab. अब हम किस पे क्लिक करेंगे, होम टैब पे चूज के लिए क्लिक करेंगे। Step three, click on the drop down arrow next to the font groups font box to select it, the fonts will be listed. अब आप देखेंगे फॉन्ट ग्रुप में हम क्या जाएंगे, फॉन्ट पे जाएंगे, ये जिस ये यहाँ पे हम इस पे क्लिक करेंगे, इस एरो पे क्लिक करेंगे, ड्रॉप डाउन एरो पे, एरो पे, तो आप देखेंगे पूरी लिस्ट हमारे सामने खुलकर आ जाती है। जो भी फॉन्ट हम चूज करना चाहते हैं उस पर हम क्लिक करेंगे, उसी के अंदर जैसे ये दिख रहा है ना, आप ब्लैक लाइव, इस जो इसका स्टाइल आ रहा है, इसका साइज आ रहा है, इसका लुक आ रहा है, वो सेम हमारे टेक्स्ट के ऊपर अप्लाई हो जाएगा। यहाँ पर हमने लिया एडोब पेन की, ये वाला हमने फॉन्ट यहाँ पे लिया, तो ये हमारा फॉन्ट हमारे टेक्स्ट पे क्या हो जाएगा, अप्लाई हो जाएगा। इसका प्रीव्यू भी आप साइड में हाथ के हाथ देख सकते हैं। Step four, the font you want to use for your text, select the font, the text will be in the font you choose. तो जो भी हमने करा उसका जो हमारा फॉन्ट बिल्कुल सेम, जिस जो भी हमने यहाँ पे सिलेक्ट करा होगा फॉन्ट, उसके अकॉर्डिंग हमारा टेक्स्ट का फॉन्ट अपने आप ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा। अब देखते हैं हम चेंजिंग the font size. अभी हमने पढ़ा कि हम फॉन्ट को कैसे अप्लाई करते हैं, अब हम फॉन्ट का साइज चेंज कैसे कर सकते हैं। जो हमने फॉन्ट अप्लाई करा, हमें क्या करना है, हमें फॉन्ट का साइज लेना है, बड़ा लेना है, छोटा लेना है, कम लेना है, ज़्यादा, जो भी हमें करना है, हम फॉन्ट का साइज भी अपना चेंज कर सकते हैं। चलिए उसके स्टेप्स देखते हैं।
किस तरीके से करते हैं? To change the font size follow the given steps. यहाँ पे कुछ स्टेप्स हमारे सामने गिवन है, इनको अप्लाई करके हम क्या कर सकते हैं, फॉन्ट का साइज चेंज कर सकते हैं। Step one, select the text first. सबसे पहले हमें क्या करेंगे, टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे। Step two, choose the home tab, हम होम टैब पर जाएँगे। Step three, click the drop down arrow next to the font size option in the font group. अब हम क्या करेंगे, ये हमारा फॉन्ट साइज के बिल्कुल फॉन्ट के बराबर में एक हमारा ये साइज का बॉक्स है, इस पर ड्रॉप डाउन लिस्ट पे क्लिक करेंगे, ये हमारे पास साइजेस आ जाएँगे। इसमें जो भी साइज पे हम लेंगे वो साइज हमारा हमारे टेक्स्ट पे अप्लाई हो जाएगा। यहाँ पर हमने क्या लिया है, सिक्सटीन लिया है। आ list of font sizes will be displayed. देखिए यहाँ पे हो गया ना आपका, आप इसमें से कुछ भी साइज लेके यहाँ पे आपका डिस्प्ले हो जाएगा। Step four, you can choose the font size that will be used for your text. The text will be in the font size you have selected. आपने जो भी क्या होगा यहाँ पे फॉन्ट साइज सेलेक्ट करा, हमने सिक्सटीन करा, वो सिक्सटीन हमने सेलेक्ट करा, सेम हमारा साइज क्या होगा उसके अकॉर्डिंग चेंज हो जाएगा। देखिए आइए अब देखते हैं हम चेंजिंग the font colour. अभी हमने पढ़ा फॉन्ट कैसे अप्लाई करते हैं, अभी तक हमने पढ़ा फॉन्ट का साइज हम कैसे चेंज कर सकते हैं। अब हम पढ़ने जा रहे हैं फॉन्ट का कलर किस तरीके से चेंज कर सकते हैं। चलिए, to change the font colour follow the given step. हम अपने टेक्स्ट का फॉन्ट कलर को चेंज करने के लिए कुछ स्टेप्स गिवन है, उनके बारे में देखते हैं। Step one, choose the text. सबसे पहले हम टेक्स्ट को चूज करेंगे। Step two, click on the home tab, फिर उसके बाद होम, होम टैब पर जाएँगे। Step three, click the drop down arrow next to the font colour option in the font group. A list of font colours will appear. अब हम यहाँ पे देखेंगे फॉन्ट कलर किस पे जाएँगे ऑप्शन पे, तो यहाँ पर क्या देखेंगे हम, एक लिस्ट खुल जाएगी कलर्स की। यहाँ पे हमें जो भी कलर अप्लाई करना है उसके बारे में देख सकते हैं हम। अब हम देखेंगे step four, the font colour you want to use for your text should be chosen. The text will be in the font colour you have selected. आप यहाँ से आप जो भी कलर पे क्लिक करेंगे, जो भी कलर आप चूज करेंगे, आप देखेंगे आपके टेक्स्ट पे वो कलर अप्लाई हो जाएगा। यहाँ पर हमने रेड पे करा तो हमारा जो भी टेक्स्ट होगा वो हमारा यहाँ पर चेंज हो जाएगा। आइए अब देखते हैं इफेक्ट्स फॉर टेक्स्ट। अब टेक्स्ट के ऊपर इफेक्ट्स किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं वो देखते हैं। The text effects feature in Word 2016 allows you to add some beautiful effects to any text. To apply the text effect to selected text, follow the given step. Word 2016 में बहुत सारे हमारे पास ऑप्शन होते हैं, हम क्या अपने टेक्स्ट को कोई भी उसके ऊपर जो भी हम लेंगे उसके ऊपर वो इफेक्ट हमारा अप्लाई हो जाएगा। आइए इसके स्टेप्स देखते हैं किस तरीके से हम अपने, अपने टेक्स्ट के ऊपर इफेक्ट लगा सकते हैं। Step one, select the text first. सबसे पहले हमें क्या करना होगा, टेक्स्ट को सिलेक्ट करना होगा। Step two, choose the home tab. अब हम क्या करेंगे, सेकेंडली होम टैब पे क्लिक करेंगे।
Step three, select text effect by clicking the drop down arrow next to the font group. A list of text effect will be displayed will be displayed. आप देखेंगे अब क्या करेंगे, हमारे पास यहाँ पे बहुत सारे टेक्स्ट इफेक्ट हैं। अब हमें जो भी यहाँ पे टेक्स्ट लेना है हम इस पे क्लिक करा, हमारे पास ये टेक्स्ट इफेक्ट आ जाएंगे। हम यहाँ पे जो भी टेक्स्ट इफेक्ट लेंगे वो हमारे टेक्स्ट पे अप्लाई हो जाएगा। Step four, select the text effect you want to apply to your text. The text selected effect will be apply. आप जो भी यहाँ पे इफेक्ट चूज करेंगे वो इफेक्ट आपका क्या होगा, आपके टेक्स्ट पे अप्लाई हो जाएगा। देखिए हमने यहाँ पे ये वाला करा तो हम देखेंगे हमारा टेक्स्ट इसी अकॉर्डिंग कन्वर्ट हो गया, चेंज हो गया। होपफुली यहाँ तक आ गया होगा आपको किस तरीके से आप करेंगे। अब होता है नेक्स्ट अलाइनिंग द टेक्स्ट. अब टेक्स्ट को अलाइन करना। Alignment in a document describes where the text is located or how it appears in references to the margins. There are four alignment options in Word. These are left, right, justify and center. देखिए वर्ड के अंदर क्या होता है, अलाइनमेंट होता है। अलाइनमेंट मतलब जो टेक्स्ट है वो हमारा किस तरीके से अलाइंड होगा। मेनली एम एस वर्ड 2016 के अंदर हमारे पास फोर अलाइनमेंट होता है कि हम left, right, justify and centre. देखिए left, right, justify and then centre. देखिए अब लेफ्ट का मतलब हमारा जो डेटा होगा वो लेफ्ट अलाइंड होगा। हमारा क्या होगा, राइट का मतलब हमारा जो डेटा होगा वो राइट, राइट में अलाइंड होगा, राइट साइड से अलाइन होगा, इधर की तरफ होगा। जस्टिफाई वो दोनों साइड से होगा और सेंटर मीन्स वो बिल्कुल बीच में सेंटर में आ जाएगा। अब देखते हैं इनको किस तरीके से, इसके स्टेप्स देखते हैं किस तरीके से अप्लाई करेंगे। To change the alignment of the chosen text follow the given steps. अब हमें क्या करना है, हमने टेक्स्ट को चूज कर लिया, उसका हमें अलाइनमेंट चेंज करना है। Step one, select the text first. सबसे पहले हम टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे। Step two, choose the home tab. अब हम होम टैब के ऊपर जाएंगे। Step three, decide which alignment option you wish to utilize for the paragraph group in your content. The text will align accordingly to the selection. अब हम देखेंगे हमें यहाँ पे क्या करना है, हमें किसके अकॉर्डिंग अपने टेक्स्ट को सिलेक्ट मतलब करना है, अलाइन करना है। उन ऑप्शंस में से हम जो भी ऑप्शन अप्लाई करेंगे वो ऑप्शन हमारा अप्लाई हो जाएगा। देखिए यहाँ पे पहले हम देख लेते हैं उन ऑप्शंस के बारे में कौन कौन से हमारे पास। When you select the align left button, the text is aligned to the left. अगर हम लेफ्ट अलाइन बटन चूज करेंगे तो हमारा टेक्स्ट लेफ्ट अलाइंड हो जाएगा। When you select the align right button, the text is aligned to the right margin. तो अगर हम राइट पे क्लिक करेंगे तो हमारा टेक्स्ट राइटली अलाइंड हो जाएगा। When you select the align justify button, the text is centered between the left and right margins. अगर हम क्या करेंगे, जस्टिफाई पे क्लिक करेंगे तो हमारा टेक्स्ट होगा लेफ्ट और राइट दोनों तरफ से बिल्कुल जस्टिफाई हो जाएगा, अलाइंड हो जाएगा।
When you select the align center button, the text is aligned center. जब हम क्या करेंगे, सेंटर बटन पे क्लिक करेंगे तो हमारा टेक्स्ट क्या होगा, सेंट्रली अलाइंड हो जाएगा। चलिए यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा जो भी हमें करना है। अब यहाँ पे हमने बाय डिफॉल्ट देखिए, हमने यहाँ पे सेंटर पे क्लिक करा होगा तो हमारा डेटा देखेंगे आप सेंट्रली अलाइंड हो गया। आइए अब इसका रिवीजन स्टेशन देखते हैं। Identify the aligned style apply to on the text. यहाँ पे क्या होगा, हमें क्या नहीं, इनके यहाँ पे कुछ हमारे पास टेक्स्ट बॉक्सेस में टेक्स्ट गिवन है, इन्हें देखना है इनका कौन सा डेटा किस तरीके से अलाइन है, किसका क्या टाइप है डेटा का अलाइन होने के बाद। देखिए this is a left align. Next है हमारा, आप देखेंगे दोनों तरफ से बिल्कुल एक है जस्टिफाई। आप देखेंगे हमारा ये राइटली हमारे राइट से अलाइंड है, यहाँ पे राइट अलाइनमेंट। आगे देखते हैं हम, आगे आते हैं हम अप्लाइंग बॉर्डर। बॉर्डर को किस तरीके से अप्लाई करा जा सकता है टेक्स्ट के ऊपर। टेक्स्ट है, टेक्स्ट को हमें बॉर्डर में देना है तो हम उसको किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं देखते हैं। You can accentuate and improve the appearance of your document by adding borders to a page or a block of text. हम क्या कर सकते हैं, हमने जो ब्लॉक लिया है टेक्स्ट उसको बिल्कुल क्या करना है हमें एक्चुअलाइज मतलब इम्प्रूव अपीयर, अपनी अपीयरेंस को क्या करना है और मोर अट्रैक्टिव करना है। तो हम एक बॉर्डर में अगर किसी चीज़ को देते हैं तो वो बिल्कुल हाईलाइट हो जाती है। तो हम देखेंगे वो एम एस वर्ड के अंदर किस तरीके से हम अप्लाई कर सकते हैं उसके बारे में देखते हैं। To apply the border on the selected text follow the given steps. किस तरीके से हम इसको अप्लाई कर सकते हैं, अपने टेक्स्ट के चारों तरफ बॉर्डर को अप्लाई कर सकते हैं। देखते हैं step one, select the text first. सबसे पहले हमें क्या करना होगा, टेक्स्ट को सिलेक्ट करना होगा। Step two, choose the home tab. अब हम किस पे क्लिक करेंगे, होम टैब पे क्लिक करेंगे। This is the home tab. Step three, in the paragraph group select border by clicking the drop down arrow next to it. अब हम यहाँ पर हम क्या क्लिक करेंगे, यहाँ पर हमारा बॉर्डर वाला ये क्या है ऑप्शन है, इसके ड्रॉप डाउन पे क्लिक करेंगे। ये हमारे पास क्या आ जाएँगे, बॉर्डर्स का एक ड्रॉप डाउन बॉर्डर पे क्लिक करते ही हमारा पास एक लिस्ट आ जाएगी। यहाँ पर हम क्या करेंगे, step four, selecting border and shading from the drop down menu, a border and shading dialog box appears. जैसे ही हम क्लिक करेंगे इसके ऊपर, यहाँ पर अगर हम क्लिक करेंगे तो हमारे पास एक लिस्ट मेन्यू खुल गया। यहाँ पर हम सबसे नीचे आएँगे, बॉर्डर एंड शेडिंग पर हम किस पे क्लिक करेंगे, क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमारे देखेंगे तो हमारा ये बॉर्डर एंड शेडिंग का क्या हो जाएगा, डायलॉग बॉक्स खुलकर हमारे सामने आ जाएगा। Step five, select the border step. To choose the border style and colour use the style and colour option. अब हमें जो भी यहाँ पे बॉर्डर अप्लाई करना है, हमने यहाँ पे उस पर बॉर्डर पे क्लिक करा तो हमारा वो बॉर्डर यहाँ पर अप्लाई होगा। इसके लिए हम यहाँ से कलर भी चूज कर सकते हैं, यहाँ पे उसका स्टाइल भी ले सकते हैं, जो हमारी लाइन आ रही है वो कितनी विड्थ की आएगी उसको हम इस ड्रॉप डाउन एरो से क्लिक करके उसको भी चूज कर सकते हैं। सब सेटिंग करने के बाद हम करेंगे step six, click on the okay button. अब हम किस पे क्लिक करेंगे, ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो वो बॉर्डर हमारे टेक्स्ट के ऊपर अप्लाइड हो जाएगा। अब आगे आते हैं applying shading to the selected text. अब हमने जो टेक्स्ट सेलेक्ट किया उसके ऊपर हमें शेडिंग कैसे अप्लाई करने हैं उसके बारे में देखेंगे। You can use a Number of shading method to improve the appearance of the selected text. You can give selected text shading by following the steps listed below. अब हमारे पास जो टेक्स्ट है उसको हमें क्या करना है, शेडिंग देनी है। शेड आया उसके पीछे, तो हम वो कैसे कर सकते हैं, उसके स्टेप्स उसको हम देखते हैं। Step one, select the first text first. सबसे पहले टेक्स्ट को हम सिलेक्ट करेंगे। Step two, choose the home tab, home tab पर जाएंगे। Step three, from the drop down menu in the paragraph group choose the border option. अब हम पैराग्राफ ऑप्शन पे जाएंगे, बॉर्डर ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक ड्रॉप डाउन हमारी क्या होगी, खुलेगी, लिस्ट खुल जाती है। Select the borders and shading option, the dialog box is present. अब हम किस पे क्लिक करेंगे, बॉर्डर एंड शेडिंग पे क्लिक करेंगे तो हमारा बॉर्डर एंड शेडिंग का क्या होगा, डायलॉग बॉक्स खुलकर आ जाएगा। Step five, select the shading tab from the dialog box. इस डायलॉग बॉक्स में अभी तो हमने बॉर्डर टैब का हमारी बाय डिफॉल्ट सिलेक्टेड थी। अब हम किस पे क्लिक करेंगे, शेडिंग पे क्लिक करेंगे। Step six, select the type of shading you want to apply to your text. अब क्या करेंगे, आप शेडिंग पे आपने क्लिक करा, आपको जो भी इस पे शेडिंग अप्लाई करनी है आप उस पर क्लिक करेंगे, वो तो आप देखेंगे ना इसका कलर की आपके पीछे की ये शेड ये वाली आ जाएगी, इस कलर की शेड आ जाएगी। Step six, from the option choose okay. Shade click करने के बाद आप ओके पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपका टेक्स्ट के पीछे बैक में शेड आ जाएगी इस कलर की। नेक्स्ट देखते हैं removing a border. To remove a border follow the given steps. अब हमें बॉर्डर को रिमूव करना है, जो हमने बॉर्डर बनाया था उसको हम कैसे हटा सकते हैं, देखिए उसके स्टेप्स देखते हैं। Step one, click anywhere in the border of the text. कहीं भी आप बॉर्डर के अंदर क्लिक कर लीजिए। Step two, choose the home tab. अब होम, होम टैब पे जाएंगे। From the drop down menu next to the paragraph group choose the border option. Border option पे क्लिक करेंगे तो हम बॉर्डर पे क्लिक करेंगे, इस तरीके से हमारे पास आ जाएगा। Select step four, select the no border option, the border of the text will be removed. और यहाँ पर हम जब इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हम नो बॉर्डर पे क्लिक, क्लिक करेंगे तो हमारा क्लिक करने के बाद जो भी बॉर्डर हमारा अप्लाई था वो हमारा क्या होगा, हट जाएगा। आइए देखते हैं एडिंग बुलेट्स एंड नंबरिंग्स, किस तरीके से हम बुलेट्स एंड नंबरिंग को ऐड कर सकते हैं। Learn how to add bullets and numbers to your text by reading the following examples. देखिए किस तरीके से हम बुलेट्स और नंबरिंग को एक, एक वो कर सकते हैं, उसके एग्जाम्पल्स देखते हैं। Bullets, each item in a list is indicated by one of a small sets of symbol called a bullet. जो क्या होता है, एक छोटा सा क्या होता है, जो सिंबल्स होते हैं, देखते हैं ना छोटे छोटे सिंबल्स होते हैं, उनको हम किस तरीके से इसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। एक तरह से हम क्या छोटे सिंबल्स का जो होता है उसको हम बुलेट्स कह देते हैं, सेट ऑफ सिंबल्स को। To add bullets to a chunk of text follow the given steps. कि बुलेट्स को किस तरीके से अप्लाई करते हैं उसके स्टेप्स को देखते हैं। Step one, select the text first. सबसे पहले हम टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे। Step two, choosing the home tab. अब हम होम टैब पे क्लिक करेंगे। Step three, choose bullets under the paragraph group, a bullet library will appear. आप जैसे होम टैब पे जाएंगे, आप क्या करेंगे, बुलेट पे क्लिक, पैराग्राफ के ग्रुप के अंदर आप बुलेट के ऊपर क्लिक करेंगे तो एक उसकी जो होगी लाइब्रेरी होती है ना, बुलेट लाइब्रेरी, इस तरीके से आपकी खुल जाएगी।
Select step four, select the type of bullets you want to apply. अब हम यहाँ से क्या करेंगे, जो भी बुलेट हमें अप्लाई करनी है उसे हम यहाँ से ले लेंगे। यहाँ पर हमने इस वाली बुलेट पे क्लिक करा है राइट पर, तो आप देखेंगे जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपकी बुलेट आपके टेक्स्ट के ऊपर अप्लाइड हो जाएगी। अब देखते हैं numbering. To apply numbering to the selected text follow the given steps. अब किस तरह से नंबरिंग अप्लाई करने के लिए हमें कुछ स्टेप्स को फॉलो करना है उनके बारे में देखते हैं। Step one, select the text first. सबसे पहले हम टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे। Step two, choose the home tab. हम होम टैब पर जाएंगे। Step three, select the numbering option from the paragraph group. अब पैराग्राफ ग्रुप से हम क्या करेंगे, नंबरिंग ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। Step four, a numbering library will appear, select the numbering design you want to use. अब हम यहाँ से क्या करेंगे, जो भी हमें नंबरिंग लेनी है उस पर हम क्लिक कर देंगे। हमने ये लिया वन टू थ्री लिया, इस पर क्लिक करा ये वाली लाइब्रेरी के अंदर, तो हम देखेंगे हमारे टेक्स्ट के ऊपर ये वाली बुलेट हमारी अप्लाई हो जाएगी। चलिए अब इसका प्रैक्टिस सेशन देखते हैं जो ये आप खुद करेंगे अपनी लैब के अंदर जाके। Create a document and write five lines of your favourite poem in the document. आप अपने डॉक्यूमेंट के अंदर कोई फाइव लाइन्स जाके उसको टाइप करेंगे। Change the font colour size and style उसका करके देखेंगे। चेंज टू जस्टि-, जस्टिफाइड अलाइनमेंट, आप उसका अलाइनमेंट जस्टिफाई लगाएंगे और उसके ऊपर हम क्या करेंगे, बॉर्डर अप्लाई करेंगे। आइए अब हम इसके फैक्टोपीडिया को देखते हैं। The key on the keyboard were initially organised in alphabetically order. ज़्यादातर कीबोर्ड्स में जो कीज होती हैं वो अल्फाबेटिकली ऑर्डर में ऑर्गेनाइज्ड होती हैं। QWERTY keyboards were created to make individuals move more slowly. जो क्वर्टी कीबोर्ड्स होते हैं वो इंडिविजुअल्स को क्या होता है, उनको चलाने के लिए कीबोर्ड को थोड़ा सा स्पीड को क्या करते हैं, स्लोली चलाने में हमारी को हमारी जो स्पीड थी उसको थोड़ा सा स्लो कर देते हैं। आइए हम इसका बैकअप स्टेशन देखते हैं जिसके अंदर हम इस चैप्टर्स को रिवाइज, इसके रिवीजन कंटेंट्स देखेंगे। जो अब तक हमने इसके चैप्टर के अंदर पढ़ा उसको एक बार रिवाइज करते हैं। देखिए, the two steps that make up the majority of text related work in Word are selecting the text and the applying the relevant adjustment. जो सबसे बड़ा मेजर होता है, मतलब कि किसी को एडिटिंग करने के लिए, किसी भी काम को करने के लिए वर्ड के अंदर सबसे पहला होता है हम टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद जो भी हमें उसके ऊपर अप्लाई करना है, एडिटिंग करनी है उसके अंदर या फॉर्मेटिंग करनी है, वो सारे एडजस्टमेंट हम उसके बाद करते हैं। इन दो के अंदर ही सारा का सारा हमारा वर्ड के अंदर काम हो जाता है। The selection area is the vacant space between the vertical ruler and the document. देखिए जो होता है कि हमारा जो वर्टिकल रूलर और डॉक्यूमेंट के बीच में क्या होता है, हमारा जो हम सिलेक्ट करते हैं वो कहलाता है हमारा selection area. Modifying a text appearance and organised is known as formatting. Text की अपीयरेंस को मॉडिफाई करना क्या कहलाता है, आपका फॉर्मेटिंग कहलाता है। A typeface is a group of identically size, shaped and style, typically characters, letters and symbols. जो टाइप फेस होता है ये होता है एक क्या होता है, ग्रुप होता है कि सेम शेप्स की, सेम साइज का और सेम स्टाइल का क्या होगा इसके अंदर कैरेक्टर्स होते हैं। We can improve the aesthetic attractiveness of our work by placing a border around a paragraph of text और the full page. हम अपने जो टेक्स्ट है उसको अट्रैक्टिव मतलब एनहेंस करने के लिए हम क्या कर देते हैं, उसके ऊपर क्या कर देते हैं, बॉर्डर अप्लाई कर देते हैं। बॉर्डर में अगर कोई टेक्स्ट आता है तो वो बहुत अट्रैक्टिव दिखता है। Each item in a list is denoted by a little symbol in a bullet. देखिए जो लिस्ट होता है, लिस्ट में आप कभी भी कोई भी लिस्ट देखेंगे तो आप देखेंगे साइड में एक सिंबल आता है जो हर एक आइटम्स को क्या करता है, सेपरेट करता है। अब हम इसके एक्सरसाइज स्टेशन पे आते हैं जिसके अंदर हम इसकी एक्सरसाइजेस करेंगे। Darken the correct option in the O M R sheet. यहाँ पे हमारे पास एक ओ एम आर शीट है गिवन है, यहाँ पे हमें जो करेक्ट ऑप्शन है उसको क्या करना है, डार्कन करना है। पहला है हमारे पास क्वेश्चन है, which button is press to centre align the text. यहाँ पे कुछ बटन है, कौन सा बटन है जिस पे प्रेस करके हम अपने टेक्स्ट को सेंटर अलाइन कर सकते हैं। यहाँ पे करेक्ट है हमारा option C. To bold the text which of the following command should be chosen. Text को बोल्ड करने के लिए हम कौन सी कमांड को चूज करते हैं, हमारे पास ऑप्शन है control plus B, control plus U, control plus I, none of this. यहाँ पे हम क्लिक करेंगे option A control plus B को प्रेस करते हैं, हमारा टेक्स्ट बोल्ड हो जाएगा। Which boxes drop down arrow needs to be click to create a page border. हमें कौन से बॉक्स के नीचे ड्रॉप डाउन करना होगा कि जो हम अपने ऊपर यहाँ पे क्या कर सकते हैं, बॉर्डर अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर मिसप्रिंट हो गया, यहाँ पर आएगा border, option B. Which is the default font in Word 2016। 2016 के अंदर हमारा जो डिफॉल्ट क्या होता है फॉन्ट आता है वो कौन है, हमारे पास ऑप्शन है Arial, Calibri, Times New Roman, Comic Sans, हमारे कैलिब्री, ऑप्शन बी। आइए आगे बढ़ते हैं। Fill in the blanks using the given words. हमें क्या करना है, यहाँ पे कुछ वर्ड्स हमारे गिवन हैं, इनको यूज करना है, इनको यूज करके इनको ब्लैंक्स को क्या करना है, फिल करना है। Text, text effects are in the, text effects आपके किसके अंदर होते हैं, फॉन्ट ग्रुप के अंदर। To finish the number और बुलेटेड लिस्ट प्रेस the, हम क्या करते हैं, नंबर और बुलेटेड लिस्ट को क्या करते हैं करने के लिए हम किसको करते हैं, प्रेस करते हैं एंटर की को twice. To text is aligned in blank with the left alignment, left alignment के लिए करते हैं हम लेफ्ट को। To select all the text press, पूरे सिलेक्ट टेक्स्ट को सिलेक्ट करने के लिए हम प्रेस करते हैं कंट्रोल प्लस ए। आइए चलिए नेक्स्ट एक्सरसाइज को देखते हैं। राइट टी फॉर ट्रू और F for false, false for the following statements. यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट्स आपके गिवन है, इनमें जो ट्रू सही है उसके आगे हम टी लिखेंगे, जो फॉल्स है उसके आगे हम एफ लिखेंगे। The text is aligned in left in Word 2016। Ji yes, by default text जो होता है हमारा लेफ्ट अलाइंड होता है, इसलिए हम यहाँ पे लिखेंगे ट्रू। करता हूँ उसे राइट सेंटर जस्टिफाई कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन बाय डिफॉल्ट हमें मिलता है वो left align. Control plus B is use for bold comment, true.
कंट्रोल प्लस की से हम क्या कर सकते हैं, किसी को भी टेक्स्ट को, कमेंट को हम क्या कर सकते हैं, बोल्ड कर सकते हैं। Word 2016 has only one font, false. उसके बाद बहुत सारे फॉन्ट होते हैं। There are three alignments in Word 2016, false. हमारे पास वर्ड 2016 के अंदर फोर अलाइनमेंट्स होते हैं। स्टूडेंट्स, इस चैप्टर की आगे की एक्सरसाइज आप खुद करेंगे। होपफुली ये चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए मिलते हैं अब आपसे अपने नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Till then have a nice day.